Hello everyone, welcome to the study concept. आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे मुख्यमंत्री एवं मंत्रिपरिषद के बारे में, जो कि विधानसभा में, राज्य सरकार में जो मंत्रिमंडल होता है उस विषय पर हम पूरी चर्चा करेंगे, जो कि मध्य प्रदेश की जो MPPSC 2020 में जो नया सिलेबस आया उसके अकॉर्डिंगली ये ये वीडियो है। उसमें मंत्रिमंडल के बारे में भी पूरा सिलेबस में दिया हुआ है, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट ये वीडियो रहेगा आपके लिए, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। और अन्य पीसीएस एग्ज़ाम्स जो अन्य राज्यों में होते हैं उनके लिए भी ये पूरा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये कॉमन कंटेंट है मंत्रिमंडल का, जिस पे क्वेश्चंस बनते हैं। तो वो सभी जो पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं वो सभी विद्यार्थी इस वीडियो को देखकर लाभ प्राप्त कर सकते हैं, अपना नॉलेज बढ़ा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि मेरे इस स्टडी कॉन्सेप्ट चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के लिए आपको बेल आइकन सब्सक्राइब बटन दिया होगा और बेल आइकन दिया होगा, तो उन दोनों को आपको क्लिक करना है, जिससे कि मेरा ये स्टडी कॉन्सेप्ट चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। ऑल नोटिफिकेशन के साथ में आपको इसको सब्सक्राइब करना है, जिससे कि आने वाले जितने भी वीडियोस हैं उन सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलेंगे और सभी वीडियोस आप देख पाएंगे। मध्य प्रदेश की MPPSC के अकॉर्डिंगली मैं जो सब्जेक्ट में जो चैप्टर्स हैं उसके अकॉर्डिंग मैं लगातार वीडियो आपके लिए ला रहा हूं। इससे पहले मैं राज्यपाल और मुख्यमंत्री के ऊपर में दो वीडियो ला चुका हूं। एक वीडियो राज्यपाल पर है और एक पूरा मुख्यमंत्री के ऊपर है। तो उन सभी की कार्य व शक्तियों के बारे में पूरा डिटेल में मैंने उसमें एक्सप्लेन किया है, तो आप उन वीडियोस को भी प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ मेरी वीडियोस को अगर आप पसंद कर रहे हैं तो आप अपने ग्रुप्स में, अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर भी करें, जिससे कि अन्य लोग भी इसको देख पाएँ। तो चलिए शुरू करता हूं मैं मंत्रिमंडल के बारे में, जो कि राज्य सरकार में जो मंत्रिमंडल होता है उसकी कार्य व शक्तियां क्या-क्या होती हैं उसके बारे में पूरा का पूरा इसमें डिटेल में मैं समझाने की कोशिश करूंगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मंत्रिपरिषद होती क्या है। मंत्रिपरिषद अपन समझ सकते हैं, ये पूरा का पूरा मुख्यमंत्री के अंडर में जो कैबिनेट होता है, कैबिनेट अंग्रेजी में कैबिनेट बोलते हैं और हिंदी में उसको मंत्रिपरिषद बोलते हैं। तो मंत्रिपरिषद में वो सारे मंत्रीगण होते हैं जो कि सरकार, राज्य सरकार के अधीन होते हैं। राज्य सरकार के बारे में अपन चर्चा कर रहे हैं, इसलिए राज्य सरकार के बारे में ही बताएंगे हम इसमें। तो राज्य सरकार में दो हाउस होते हैं, ठीक है। कई राज्य सरकार में एक ही हाउस का प्रावधान रखा गया है, लेकिन कई में दो हाउस का भी प्रावधान है, ठीक है ना। दोनों हाउस जैसे कि अपर हाउस, ठीक है ना, अपर हाउस और लोअर हाउस, ठीक है ना। तो इन सभी का यहाँ पर प्रावधान है। अपर हाउस यानी कि इसको बोलते हैं विधान परिषद, हिंदी में अगर देखा जाए तो इसको बोलते हैं विधान परिषद, ठीक है। और लोअर हाउस जो कि विधानसभा कहलाती है, ठीक है, विधानसभा। इसके बारे में पहले भी जो दो, दो वीडियो बताए हैं उसके बारे में, उसमें मैंने बताया है इसके बारे में, ठीक है। तो इसमें जो विधानसभा होती है, इसमें जितने भी सदस्य चुने जाते हैं वो लोकतांत्रिक तरीके से चुने जाते हैं, इनका चुनाव होता है, जनता उनको वोट देती है और वोट के माध्यम से उनमें से जो जीत के आता है वो विधानसभा में जाकर बैठता है। विधान, अ, अ, विधान सॉरी विधानसभा में, ठीक है, याद रखिएगा, विधानसभा यानी कि लोअर हाउस। और जो विधान परिषद होती है इसके सदस्य की नियुक्ति जो विधायक चुन के आते हैं, ठीक है ना, वही इसमें तय करते हैं उनके सदस्यों की नियुक्ति। तो इसमें से विधानसभा जो होती है लोअर हाउस, ये लोकतांत्रिक तरीके से चुनाव प्रक्रिया के तहत यहाँ पर अ, सदस्य चुने जाते हैं, जिनको कि अपन एमएलए बोलते हैं राज्य सरकार में, ठीक है। चलिए अब इस पॉइंट की तरफ चलते हैं। अनुच्छेद, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ आर्टिकल 163 के अकॉर्डिंगली राज्यपाल को सहायता और परामर्श देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी, ठीक है ना। इसमें राज्यपाल जो होता है वो राज्य का मुखिया कहलाता है, जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, मैं राज्य का मुखिया कहलाता है। और ये और सरकार का मुखिया जो कहलाता है वो मुख्यमंत्री कहलाता है, ठीक है। तो राज्य का मुखिया राज्यपाल और सरकार का मुखिया मुख्यमंत्री, क्योंकि सरकार जो चलाता है उसमें सबसे ज्यादा डिसीजन लेने का पावर मुख्यमंत्री के हाथ में होता है और मुख्यमंत्री एक मंत्रिपरिषद का गठन करता है, ठीक है ना। और राज्यपाल की जितनी भी अ, सहायता होती है वो सहायता और तथा उनको एडवाइस देने के लिए ये मंत्रिपरिषद का गठन किया जाता है, जिसमें कि पूरा का पूरा फिफ्टीन परसेंट के आसपास, पंद्रह प्रतिशत के आसपास जो सदस्य होते हैं उसमें से पंद्रह प्रतिशत के आसपास जो हैं वो इस परिषद में होते हैं, मंत्रिपरिषद में। अगला जो पॉइंट है वो है आर्टिकल 164। आर्टिकल 164 के अनु अकॉर्डिंग ही मुख्यमंत्री का जो पद बनाया गया है, यानी कि मुख्यमंत्री व मंत्री की जो शपथ दी जाती है, ठीक है ना, जो चुना जाता है वो आर्टिकल 164 के अकॉर्डिंगली चुना जाता है। राज्यपाल विधानसभा में बहुमत प्राप्त दल को, ठीक है, दल के नेता को मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त करता है, और वो भी आर्टिकल 164 के अकॉर्डिंग। इसको आपको याद रखना है ऐसे ही, ठीक है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर ये पॉइंट MPPSC या फिर अन्य पीसीएस एग्जाम में अगर कलेक्ट किए गए हैं तो डेफिनेटली ये सारे आर्टिकल्स इसमें आएंगे, ठीक है ना। आर्टिकल्स के बारे में ही क्वेश्चन बनेंगे, तो ये सारे आर्टिकल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन पर क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो आपको इनको ऐसे ही याद रखना है, ठीक है। तो इसमें अनुच्छेद 164 के अकॉर्डिंगली राज्यपाल विधानसभा में जो बहुमत प्राप्त दल होता है, यानी कि जिस दल ने सबसे अधिक सीट प्राप्त की है, ठीक है ना, उसको बहुमत प्राप्त हुआ है, तो उसके नेता को, उसका जो उस दल का जो नेता बन के उभर के सामने आता है, उसको मुख्यमंत्री के रूप में वो नियुक्त करता है, ठीक है। इतना ही समझना है आपको। और फिर मुख्यमंत्री की सलाह पर, क्योंकि फिर ये मुख्यमंत्री बन जाता है तो मुख्यमंत्री अपनी एडवाइस देता है कि मेरे को अपने दल में से इतने व्यक्तियों को मंत्री बनाना है, तो मुख्यमंत्री सलाह देता है A B C D E F, इस तरीके से ये फला फला व्यक्ति हैं, इन सभी को आपको मंत्री के रूप में नियुक्ति करनी है, तो उन अन्य मंत्रियों को नियुक्त करता है। यानी कि मुख्यमंत्री ही राज्यपाल को सलाह देता है कि इतने लोग ये व्यक्ति मंत्री बनेंगे और मंत्रिपरिषद में ये शामिल होंगे। तो मुख्यमंत्री जो है वो राज्य कार्यपालिका वास्तविक प्रधान तथा राज्य का निर्वाचित प्रमुख होता है। जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, राज्य का जो प्रथम व्यक्ति जो कहलाता है, राज्य का जो प्रमुख कहलाता है वो राज्यपाल कहलाता है। और सरकार का प्रमुख, देखिए ये बताया ना, राज्य कार्यपालिका वास्तविक प्रधान व राज्य का निर्वाचित प्रमुख जो होता है वो मुख्यमंत्री होता है। बस आपको इतना ही समझना है, ठीक है। आइए अब देखते हैं मंत्रियों का चयन कैसे किया जाता है। जो मंत्रिपरिषद बनती है उसमें जो मंत्री होते हैं उनका चयन किस बेसिस पे किया जाता है। इक्यानवे संवैधानिक संशोधन 2003, 2003 में जो इक्यानवे नाइन्टी वन वा जो संवैधानिक संशोधन हुआ उसके अनुसार, ठीक है ना, अनुच्छेद अनुच्छेद आर्टिकल 164 में ये प्रावधान किया गया है, ठीक है ना, आर्टिकल 164 में ये प्रावधान किया गया है कि मंत्रिपरिषद में जो सदस्यों की संख्या है वो निचले सदन, निचले सदन यानी कि लोअर हाउस, ठीक है ना, लोअर हाउस को निचला सदन कहते हैं, ठीक है ना। लोअर हाउस जैसे कि मैं बता चुका हूँ, लोकसभा जो है वो केंद्र सरकार का होता है, राज्यसभा भी केंद्र सरकार का होता है, लेकिन विधानसभा जो होता है वो राज्य सरकार का होता है। तो इसमें जो लोकसभा है अगर केंद्र सरकार में देखा जाए तो लोकसभा जो है ये है लोअर हाउस, ये जो है ये लोअर हाउस है, लेकिन राज्यसभा जो है ये अपर हाउस कहलाता है, ये अपर हाउस है, ठीक है। और राज्य सरकार में विधानसभा मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, ये है लोअर हाउस, ठीक है ना, ये लोअर हाउस है। तो लोअर हाउस की कुल संख्या का 15%, ठीक है ना, लोअर हाउस में जो सदस्य बनते हैं उसका 15% से अधिक वो हैं वो मंत्री नहीं बनने चाहिए, यानी कि मंत्रियों की संख्या 15% से अधिक नहीं होगी। अगर अपन एग्जाम्पल लें मध्य प्रदेश सरकार का, तो मध्य प्रदेश सरकार में 230 प्लस एक एंग्लो इंडियन, यानी कि टोटल जो सीटें हैं वो 231 सीटें मध्य प्रदेश में हैं, ठीक है ना, लोअर हाउस में। तो इस 231 का 15 परसेंट पंद्रह परसेंट लोग मंत्री ही जो सदस्य होंगे यहाँ के, पंद्रह परसेंट जो सदस्य होंगे इस सभा के, विधानसभा के लोअर हाउस के, उसमें से पंद्रह परसेंट ही जो सदस्य होंगे वो मंत्री बन सकेंगे। या फिर परंतु किसी राज्य का मुख्यमंत्री सहित, ठीक है ना, मंत्रियों की कुल संख्या 12 से कम नहीं होनी चाहिए, यानी कि मैक्स टू मैक्स पंद्रह परसेंट और कम से कम बारह बारह लोगों को मुख्यमंत्री मिलाकर, यानी कि 11 प्लस एक, एक जो होता है वो क्या होता है, वो सीएम होता है। तो टोटल 12 कम से कम होना चाहिए, नहीं तो अधिक से अधिक 15 लोगों की, 15 परसेंट जो कि राज्य के सदस्य हैं उनको मिलाकर मंत्रिपरिषद बनाई जाती है। अगली जो मुख्य हेडलाइन है वो है मुख्यमंत्री व अन्य मंत्रियों की जो योग्यता है, वो योग्यता क्या होनी चाहिए उसके बारे में जानकारी है। तो इसमें दिया हुआ है संविधान में मंत्रियों की ओर, ठीक है ना, मंत्री की और नेताओं से संबंधित जो प्रावधान दिए गए हैं, मंत्रियों और नेताओं से संबंधित जो प्रावधान दिए गए हैं वो अनुच्छेद 164 4, ठीक है ना, जो आर्टिकल एक वन सिक्सटी फोर फोर है उसमें ये सारे प्रावधान दिए गए हैं, जिसमें कहा गया है कोई मंत्री निरंतर छह माह तक राज्य के विधानमंडल का अगर सदस्य नहीं है, ठीक है ना, यानी कि छह माह तक लगातार वो राज्य विधानमंडल जो विधानसभा है वहां का उसका सदस्य नहीं है, उसको चुना नहीं गया है, तो इस अवधि में समाप्त, इस अवधि की समाप्ति पर वो मंत्री नहीं रहेगा, ठीक है। मतलब कि जब इसकी अवधि समाप्त हो जाती, सदस्य नहीं रहता है, तो वो मंत्री भी नहीं रहता है, जब तक कि वो लोअर हाउस है ना या फिर अपर हाउस, ठीक है ना, इन दोनों में से किसी एक भी सदन का अगर वो सदस्य है तो उसको मंत्री बनने का अधिकार है, वो मंत्री के लिए चुना जा सकता है मंत्रिपरिषद में। अगली जो हेडिंग है वो मुख्यमंत्री व मंत्रियों के द्वारा जो शपथ लेते हैं उसके बारे में जानकारी है। किसी भी मंत्री द्वारा अपने शपथ ग्रहण करने से पहले राज्यपाल संविधान की तीसरी अनुसूची में दिए गए प्रारूपों के अनुसार उनको उनके पद, कर्तव्य की पालन की और गोपनीयता की शपथ दिलाता है। जैसा कि इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था मुख्यमंत्री के ऊपर, तो उसमें मैंने मंत्री व मुख्यमंत्री को शपथ कैसे दिलाई जाती है उसके बारे में पूरी जानकारी दी थी। बस ये है कि अगर मुख्यमंत्री अपनी शपथ लेता है तो अपने आगे वो मुख्यमंत्री बोलता है, और अगर कोई मंत्री अपनी शपथ लेता है, कैबिनेट मंत्रिपरिषद में जाता है, तो अपने आगे मंत्री बोलता है। बस इतना ही अंतर रहता है, बाकी की बाकी शब्द वही रहते हैं जो कि मैंने मुख्यमंत्री वाले वीडियो में बताए हैं। तो आप वहां से जाके ये पूरे के पूरे जो शपथ किस तरीके से लेता है, ठीक है ना, उसके बारे में पूरी जानकारी मैंने उसमें दी है, उनके कर्तव्य पालन के बारे में और उनकी गोपनीयता के बारे में भी उसमें मैंने समझाया है। तो ये सब चीजें कहाँ, संविधान, संविधान की तीसरी अनुसूची में जो दिए गए हैं प्रारूप, उसके अनुसार राज्यपाल इन सभी मंत्रियों को और मुख्यमंत्रियों को शपथ दिलाता है। अगली जो हेडिंग है वो है विधान परिषद का गठन, ठीक है ना। राज्य मंत्री परिषद की मंत्रियों में तीन श्रेणियां होती हैं। कौन कौन सी? एक होती है कैबिनेट मंत्री, ठीक है ना, जिनको कि बोलते हैं मंत्रिमंडल के सदस्य, और दूसरा होता है राज्य मंत्री, और तीसरा होता है स्वतंत्र प्रभार। कैबिनेट मतलब कि जो मंत्री परिषद में जो कि मुख्यमंत्री को मदद करते हैं, ठीक है ना। राज्य मंत्री यानी कि राज्य का प्रभार संभालते हैं, राज्य के अंदर की जो अंदरूनी व्यवस्था है उसके बारे में देखते हैं। और स्वतंत्र प्रभार यानी कि कोई भी एक पर्टिकुलर विभाग जो होता है उसका उनको स्वतंत्र प्रभार मिलता है, उस पर मुख्यमंत्री का भी दायित्व नहीं रहता है, वो स्वतंत्रता से उस प्रभार को संभालते हैं, तो ये स्वतंत्र प्रभार कहलाता है। अगला जो पॉइंट है वो है कैबिनेट के बारे में। कैबिनेट सबसे महत्वपूर्ण मंत्री होते हैं। जैसे कि मैं बता चुका हूं, मंत्रिपरिषद में कैबिनेट जो कि राज्यपाल को परामर्श देता है, रा-, राज्यपाल की मदद करता है, उस, उनको, उसको हर चीज के बारे में जानकारी देता है। तो कैबिनेट मंत्री जो होते हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण मंत्री होते हैं, क्योंकि कैबिनेट के द्वारा ही सामूहिक रूप से शासन की नीति का निर्धारण किया जाता है, ठीक है ना। जो कैबिनेट में मंत्री होते हैं उनके द्वारा ही जो, अ, शासन की नीति है उनका निर्धारण किया जाता है सामूहिक रूप से। दूसरे स्तर पर राज्य मंत्री होते हैं, जो राज्य के मंत्री होते हैं, राज्य प्रभार जो होते हैं राज्य मंत्री, वो सेकंड नंबर पे आते हैं, जो कैबिनेट मंत्री के कार्यों में उनकी सहायता करते हैं। यानी कि सबसे पहले तो सीएम हो गया, सीएम के बाद में फिर कैबिनेट मंत्री हो गए, ठीक है ना, कैबिनेट मिनिस्टर्स जो हो गए। उसके बाद में कैबिनेट मिनिस्टर के बाद में फिर आते हैं स्टेट मिनिस्टर्स, स्टेट मिनिस्टर के बाद में फिर, फिर आते हैं स्वतंत्र, ठीक है ना, इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट जो मिनिस्टर्स के रहते हैं, स्वतंत्र प्रभार जिनके पास में रहता है। तो इस तरीके से ये एक के बाद में एक चैन जुड़ी होती है, यानी कि सीएम के बाद में सेकंड नंबर कैबिनेट मिनिस्टर्स का आता है, फिर स्टेट मिनिस्टर का आता है, फिर इंडिपेंडेंट का आता है। तो इस तरीके से आप इन चेन को समझ सकते हैं। सबसे ऊपर जो होता है वो कहलाता है गवर्नर, गवर्नर सबसे ऊपर में आता है, ठीक है। और तीसरे नंबर पे जो आता है, जैसे कि मैं बता चुका हूं, राज्य मंत्री आते हैं, जिनको कि स्वतंत्र प्रभार मिलता है, है ना, जो किसी कैबिनेट मंत्री के अधीन ना होकर स्वतंत्र रूप से विभाग का दायित्व संभालते हैं, यानी कि कैबिनेट के अधीन नहीं रहते हैं ये, इनके पास में स्वतंत्र प्रभार होता है और स्वतंत्र विभाग को का पूरा का पूरा दायित्व ये संभालते हैं।
अगला जो पॉइंट है इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको ऐसे ही याद रखना पड़ेगा। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री की सलाह से राज्यपाल द्वारा एक जनजाति कल्याणी मंत्री की भी नियुक्ति का विशेष प्रावधान है। अच्छा, मध्य प्रदेश में ही क्यों है? क्योंकि मध्य प्रदेश ही एक ऐसा राज्य है जहाँ पे कि जनजाति, ठीक है ना, एससी और एसटी सबसे अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, इसलिए यहाँ पर ये राज्य एक प्रावधान, विशेष प्रावधान बनाया गया है इनकी नियुक्ति का, ठीक है ना। एक जनजाति कल्याण मंत्री यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है ना। मुख्यमंत्री की सलाह पर राज्यपाल इसकी नियुक्ति करता है। अगर मुख्यमंत्री चाहे कि वहां यहाँ पर एक जनजाति कल्याण मंत्री होना चाहिए तो राज्यपाल को उसकी नियुक्ति करनी होती है, यानी कि इसमें मुख्यमंत्री की सलाह आवश्यक होती है। मुख्यमंत्री एडवाइस देता है, then राज्यपाल उसको जनजाति कल्याण मंत्री के लिए नियुक्त करता है। ये एक विशेष प्रावधान है यहाँ पर, कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। अगला जो पॉइंट है वो है मंत्रियों के वेतन व भत्ते, ठीक है। इसमें मुख्यमंत्री व अन्य मंत्रियों के जो राज्य भत्ते हैं, ठीक है ना, भत्ते राज्य विधानमंडल और विधानसभा के द्वारा समय-समय पर निर्धारित किए जाते हैं, ठीक है। राज्य विधान विधानसभा द्वारा, ठीक है ना, राज्य की जो विधानमंडल और विधानसभा के द्वारा समय-समय पर इसका निर्धारण किया जाता है। लेकिन अनुच्छेद वन सिक्सटी फोर फाइव, ठीक है ना, जो आर्टिकल 164 का पांचवा भाग है, ठीक है ना, उसके अनुसार जब तक राज्य का विधानमंडल, ठीक है ना, इस संबंध में उपबंध नहीं करता, यानी कि इस संबंध में उसके बारे में जो विधानमंडल है इसके बारे में कोई जानकारी नहीं देता है, तब तक मंत्रियों के जो वेतन भत्ते हैं वो दूसरी अनुसूची में ही के प्रावधान के अनुसार ही होते हैं। दूसरी अनुसूची में जो बताए गए हैं वेतन भत्ते सिर्फ उसी के अनुसार होते हैं, जब तक कि राज्य विधानमंडल इसके बारे में जानकारी नहीं देता है। जब जानकारी देता है तो उसके बाद में इन मंत्रियों को, मुख्यमंत्री व मंत्रियों को अन्य लाभ भी मिलते हैं, ठीक है। तो ये थे मुख्यमंत्री व मंत्रिपरिषद के बारे में पूरी जानकारी मैंने इस वीडियो में आपको दी। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएँ, और अगर अच्छा लग रहा है तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें, और साथ ही साथ दोबारा कहना चाहूँगा मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, स्टडी कॉन्सेप्ट को। मध्य प्रदेश की MPPSC के साथ साथ मैं अन्य MPPSC जो अन्य पीसीएस एग्जाम होते हैं उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा लाभार्थ हैं, ठीक है ना। उन, उनको भी इनसे बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलेगा, क्योंकि लगातार मैं पीसीएस एग्जाम्स के लिए वीडियोस ला रहा हूँ और मेरे लगातार मेरे इस चैनल के साथ में आप जुड़े रहिए। और इसके बाद में जो अगला वीडियो होगा वो वो जो होगा वो होगा विधानसभा के बारे में, ठीक है ना। अभी तक मैं राज्यपाल, मुख्यमंत्री और ये जो वीडियो है ये मंत्रिपरिषद के ऊपर है। अगला जो वीडियो मैं लाऊंगा वो विधानसभा के ऊपर होगा। तो लगातार मेरी वीडियोस के साथ में जुड़े रहिए। अगला वीडियो जैसे ही जल्दी आएगा वैसे ही आपको नोटिफिकेशन मिलेगा अगर आप मेरे स्टडी कॉन्सेप्ट चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं और लगातार मेरी वीडियोस को देख पाएंगे। तो जो अगला वीडियो होगा वो विधानसभा के ऊपर होगा, उसमें पूरी जानकारी होगी विधानसभा क्या होती है और उसकी कार्य व शक्तियों के बारे में पूरी जानकारी मैं इसमें दूंगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।